किसी Laptop या कंप्यूटर में जो भी वाईफाई कनेक्टेड रहते हैं तो उसका पासवर्ड कभी-कभी हमें, हम भूल जाते हैं या फिर हमें पता नहीं होता है, तो उसका पासवर्ड हम लोग कैसे जान पाएंगे, तो इसके लिए चलिए आज हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए हमें जाना होगा हमारे Laptop में। Laptop में जाने के बाद वहाँ पे हम लोग रन में जाएंगे। विंडोज़ का बटन प्लस आर का बटन जो है एक साथ क्लिक करके वो रन का ऑप्शन खुल जाएगा। उसके बाद वहाँ पे टाइप करेंगे N C P A dot C P L. इसके बाद एक विंडोज़ खुलेगा, उसमें हमें वाईफाई का ऑप्शन को क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद वायरलेस प्रॉपर्टीज़ में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन आएगा, कनेक्शन और सिक्योरिटी का। तो सिक्योरिटी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद उसमें नेटवर्क सिक्योरिटी की जो हाइड है उसे शो कैरेक्टर में चेक बॉक्स को क्लिक कर देंगे तो हमारा पासवर्ड पता चल जाएगा। इस तरह से किसी भी pc में कनेक्टेड वाईफाई का पासवर्ड आप जान सकते हैं। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करें। Thank you.